दोस्तों अगर आपने बेसिक कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है, अगर आप किसी स्कूल में या फिर कॉलेज में as a computer operator, office में एज ए क्लर्क के पोस्ट पे जॉब करना चाहते हो, लेकिन आपके माइंड में काफ़ी सारे सस्पेंस है भी स्कूल में या कॉलेज में किस किस टाइप की वर्किंग हमें करनी पड़ती है, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में क्या वर्क होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कौन कौन से वर्क करवाए जाते हैं, तो काफ़ी सारे इस टाइप के सस्पेंस है जो एक नए कंप्यूटर ऑपरेटर के माइंड में रहते हैं। दोस्तों वैसे तो स्कूल में और कॉलेज में काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर यूज होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी बहुत सारे वर्किंग करनी पड़ती है, एक्सेल में भी बहुत टाइप के वर्क करने पड़ते हैं। लेकिन आज आपको मैं एक ऐसे वर्क के बारे में बताऊंगा जो एक हर एक कंप्यूटर ऑपरेटर को आना ही चाहिए, चाहे वो स्कूल या कॉलेज के अलावा चाहे किसी भी संस्था में एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में वर्क करें तो भी वो उसके बहुत ही काम आने वाला ऑप्शन है। क्योंकि दोस्तों Mail Merge एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें आप पूरे दिन का काम मात्र दो सेकंड में ही कर सकते हो, जो कि एक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के दोनों सॉफ्टवेयर के कॉम्बिनेशन से तैयार होता है। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम इस टाइप की डिजाइनिंग कैसे कर सकते हैं ये भी आज आपको मैं सारी बातें प्रैक्टिकली बताने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक कंप्लीट देखना, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में Mail Merge का यूज करने के लिए आपको सबसे पहले कुछ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डाटा यूज करना पड़ता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक सिंपल सा एक छोटा सा टेबल लिया हुआ है, इसकी हेडिंग में आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर स्टूडेंट का नेम है, फादर्स नेम है, उसकी क्लास है, डेट है और उसकी टाइमिंग। अब ये किस लिए लिए, ये हम चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे। तो दोस्तों अब मान लीजिए आपका स्कूल है या फिर आपका कोई कॉलेज है, आपके स्कूल में कॉलेज में कोई फंक्शन हो रहा है, आपका कोई रिपब्लिक डे है, कोई एनुअल फंक्शन हो रहा है या फिर कोई इंडिपेंडेंस डे के रिगार्डिंग आप कोई इनविटेशन कार्ड पेरेंट्स को भेजना चाहते हो। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में होता क्या है, मान लीजिए आप किसी स्कूल में एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर के रूप में वर्क कर रहे हो और आपके स्कूल में 500 स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं, 5000 भी हो सकते हैं, 2000 भी हो सकते हैं, 10000 भी हो सकते हैं। तो अगर आपको एज ए प्रिंसिपल सर की तरफ से ये बात बोल दी जाए भी इस एनुअल फंक्शन पे आप सभी पेरेंट्स को एक इनविटेशन कार्ड सभी को प्रिंट करो और सभी के घर पे आपको सेंड करना है। तो अब मान लीजिए आपके स्कूल में 1000 स्टूडेंट्स हैं, तो अगर आप सभी का मैनुअल रूप से इस टाइप का नाम, फादर्स नेम, उसकी क्लास, डेट है, यानी कि सब कुछ अगर आप मैनुअली टाइप करोगे तो आपको बहुत सारा टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा, यहाँ तक कि आपका पूरा दिन लग सकता है। तो दोस्तों इसी को हम शॉर्ट करने के लिए, इसी को टाइम बचाने के लिए माइक्रोसॉफ्ट में Mail Merge का यूज किया जाता है। तो दोस्तों ये हमने एक सिंपल डिजाइन तैयार किया हुआ है। आप स्कूल का नाम हो सकता है, ये डिजाइन कैसे किया है ये आपको मैं इस वीडियो के एंड में बिल्कुल नए वर्कबुक के साथ बताऊंगा, नए डॉक्यूमेंट में ये किस तरीके से डिजाइन किया हुआ है। हम बात करते हैं Mail Merge ऑप्शन की। तो दोस्तों ये सिंपल डिजाइन है, यहाँ पर आपको डेट चाहिए होगी और ये जो आपकी तरफ से लेटर लिखा हुआ है ये आपने पहले लिख के तैयार करके दिखा हुआ है। अब आपको चाहिए भी आपका उस फादर्स का नेम यहाँ पर आ जाना चाहिए, बाद में स्टूडेंट का नाम यहाँ पर आ जाना चाहिए और उसकी क्लास यहाँ पर आ जानी चाहिए और उसका टाइम क्या रखा हुआ है पेरेंट्स को बुलाने का आपके स्कूल में या फिर कॉलेज में, वो आपको यहाँ पर देना है। तो दोस्तों इसलिए ये मैंने एक्सेल में ये टेबल बनाई है। अब हमारे पास ये पांच स्टूडेंट है, स्टूडेंट का नाम है, फादर्स नेम है, क्लास है, डेट है और टाइम है। और इस फाइल का नाम है वो 8th class invitation card record है। अब आपके पास फर्स्ट क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास हो सकता है, अगर आपका कॉलेज है तो आपके अलग अलग सेशन भी हो सकते हैं, first year, second year, final year तक के। तो और इसकी जो हमारी सीट है जो 8th class के नाम से है। तो अब इसको करते हैं फाइल को हम क्लोज यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वाले को, और हम चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे। और वर्ड पे जाने के बाद हम यूज करेंगे इस मेलिंग ऑप्शन को। मेलिंग ऑप्शन पर जाएंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टार्ट Mail Merge. और स्टार्ट Mail Merge में आपको बिल्कुल लास्ट में एक ऑप्शन दिखाई देगा step by step mail merge wizard का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने Mail Merge से रिगार्डिंग कुछ ऑप्शन दिखेंगे। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, उस बाद में एक बार आपको नेक्स्ट सेलेक्ट रिसिपिएंट पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर जाना है इस ब्राउज के ऑप्शन पर। आप ब्राउज पे ऑप्शन पे जाओगे। अब हमें जो हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वाला जो हमने सीट तैयार किया था उसको यहाँ पर अब अटैच करना है। तो सबसे पहले अब आप कहीं पे भी उसको रख सकते हो। मैं उस लोकेशन तक पहुंचता हूँ जहां पर मैंने इसको सेव करके रखा हुआ है। तो उस लोकेशन पर मैं चला जाता हूँ और ये मेरी फाइल थी एक्सेल वाली 8th क्लास इनविटेशन कार्ड। इसको मैं सेलेक्ट करूंगा और ओपन करूंगा। अब जैसे ओपन करूंगा तो आप देख रहे हो हमारे पास 8th क्लास की जो सीट बनी थी उसका नाम यहाँ पर आ गया और सीट 2 और सीट 3 है। तो कुछ नहीं करना, सिर्फ ओके करना है।
और ये सारे आपके पास जो रिकॉर्ड उस एक्सेल सीट में हमने तैयार किए थे वो सारा का सारा रिकॉर्ड आ जाएगा आपके सामने। स्टूडेंट का नाम है, फादर्स नेम, क्लास, एट वगैरह जो भी उसमें हमने टेबल में तैयार किया था, और इसको भी कर देंगे ओके। अब यानी कि हमने जो हमारी एक्सेल सीट थी उस एक्सेल सीट को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के साथ अटैच करा दिया। हम एक तरीके से इसको एक लिंक फाइल भी बोल सकते हैं। अब बात आती है, अब दोस्तों इसमें आपका जो टाइम लगना है वो टाइम आपका इतना ही लगना चाहिए, आप दो स्टूडेंट का रिकॉर्ड तैयार करो चाहे आप दो लाख स्टूडेंट का रिकॉर्ड तैयार करो, टाइम आपका उतना ही लगेगा। अब उसके बाद में हमें यहाँ पर जो रिकॉर्ड थे हमारे सबको अटैच करना है। अब अटैच करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको जाना होगा इंसर्ट मर्ज फील्ड पर, इस ऑप्शन पर, इस पर आपको क्लिक करना है इंसर्ट मर्ज फील्ड पे। अब इस इंसर्ट मर्ज फील्ड में जो आपके माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जो आपने हेडिंग दे रखी थी वो हेडिंग आपको यहाँ पर शो होगी। अब इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले मैं यहाँ पर इनको क्लियर कर देता हूँ एक बार, जो ऑलरेडी लगे हुए हैं इनको हटा देता हूँ मैं, फिर आपको मैं स्टेप टू स्टेप सारी कहानी इसकी बताएंगे। अब यहाँ पर हमें डेट चाहिए भी किस तारीख को हमने ये इनविटेशन कार्ड है जो प्रिंट कर रहे हैं। उसके बाद में हमें टाइम यहाँ पर चाहिए, पेरेंट्स का नाम यहाँ पर चाहिए, स्टूडेंट का नाम हमें यहाँ पर चाहिएगा, और उसके बाद में उसकी क्लास क्या है। अब केवल एक ही पेज हमारे पास है, आप देख सकते हो यहाँ पर भी पेज वन ऑफ वन शो कर रहा है, और हमें चाहिए पांचों स्टूडेंटों का रिकॉर्ड यहाँ पर आ जाए। तो अब सबसे पहले हम डेट आपको यहाँ पर चाहिए तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में इंसर्ट मर्ज फील्ड पे जाना है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर दोगे डेट, तो यहाँ पर आ जाएगा डेट का ऑप्शन। अब टाइम आपको यहाँ पर चाहिए किस टाइम आपने जो टाइम दिया है स्कूल में पहुंचने का वो टाइम आपको यहाँ चाहिए, तो आप इंसर्ट फील्ड वापिस जाइए, टाइम आप जो फील्ड आ रही है आपकी यहाँ पर टाइम की, इस टाइम को आप यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिए। अब टाइम आपका यहाँ आ जाएगा। उसके बाद में आपको चाहिए जो फादर्स नेम है, जो पेरेंट्स का नाम है स्टूडेंट का, वो आपका यहाँ चाहिए, तो फादर्स नेम आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे। और उसके बाद में फादर्स ऑफ यानी कि स्टूडेंट का नाम आप यहाँ पर चाहिए। उसके बाद में हम स्टूडेंट नेम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में क्लास, और ये क्लास आएगी इंसर्ट। तो इस तरीके से हमने सारा का सारा रिकॉर्ड ये तैयार कर दिया है। अब हमें केवल एक क्लिक करना है, हम जाएंगे उसके बाद में अब आपको प्रीव्यू देखना है, तो प्रीव्यू देखने के लिए हम आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा प्रीव्यू रिजल्ट्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने डेट का ये फॉर्मेट थोड़ा सा हम सेट कर लेंगे। यहाँ पर ये इधर डेट आ गई है क्योंकि ये पिक्चर इंसर्ट है, अब यहाँ पे देख रहे हो तेरह आठ दो हज़ार बीस का हमने डेट वहां पर दिया था, तेरह आठ दो हज़ार बीस का आ गया। टाइम यहाँ पर ऑटोमेटिक आ गया है आठ बज के पंद्रह मिनट का। और उसके बाद में नेम आ गया, यहाँ पे नेम का हम कलर यहाँ से थोड़ा सा चेंज कर देंगे क्योंकि नाम की वजह से थोड़ा सा इश्यू आ रहा है। हम इसका बैकग्राउंड यहाँ से चेंज कर देंगे और फॉन्ट। अब उसके बाद में ये जो आ गया, ये जो रिकॉर्ड आया वो हमारा फर्स्ट स्टूडेंट का आया है। रिकॉर्ड को देखने के लिए वापस हम एक्सेल शीट पे चलेंगे। अब ओनली एक बार रीड ओनली दिखाएगा आपको, क्योंकि इसमें आप कुछ मॉडिफाई अब कर नहीं सकते। तो आप देख रहे हो हमारे पास जो पहला रिकॉर्ड है वो फादर्स नेम रामकुमार है, स्टूडेंट का नाम रजनी है, एट्थ क्लास है। तेरह आठ दो हज़ार बीस को हम इनविटेशन सेंड कर रहे हैं और आठ बज के पंद्रह मिनट का टाइम है। और ये सारा रिकॉर्ड हमारे पास यहाँ पर आया है। तो हम एक्सेल को हम करना पड़ेगा बंद। अब उसके बाद में अब आपको चाहिए कि सारा का सारा रिकॉर्ड जो पांचों स्टूडेंट है उनका रिकॉर्ड ऑटोमेटिक यहाँ पर क्रिएट हो जाना चाहिए। तो उसके बाद वापस हम मेलिंग पर जाएंगे और उसके बाद में सारा रिकॉर्ड अगर आपको लग रहा है बिल्कुल सही आया है तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे फिनिश एंड मर्ज, आपको इस पर क्लिक करना है। फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और उसके बाद में यहाँ पर आपको दिखा रहा है भी ये जो मर्ज आप रिकॉर्ड कर रहे हो सभी का कर रहे हो या केवल जो प्रेजेंट पेज आपके सामने ऊपर उसी का करना है, या फिर आपने कोई तीन स्टूडेंट से लेके आठ स्टूडेंट तक के बीच में करना है। तो मेरे को ऑल चाहिए तो मैं यहाँ पे ऑल पर क्लिक करूंगा। अब जैसे ऑल पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर आप देख रहे हो लेटर वंस के नाम पे एक नई फाइल है जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की क्रिएट हो गई है। और इस फाइल में आप देख रहे हो, अब हम जैसे हम नीचे जाएंगे, अब ये पेज नंबर हमारा दो आ गया। अब इसमें देख रहे हो फादर्स नेम रामलाल और फादर स्टूडेंट का नाम सुमित कुमार, क्लास एट्थ। तीसरे पेज पे father's name Shyamlal, Mukesh Kumar, eighth class आ गई। इसी तरीके से ये चौथा पेज है और ये इस तरीके से पांच पेज है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो ये हमारी पांच पेज बन चुके हैं और सभी का रिकॉर्ड है जो ऑटोमेटिक ही जनरेट हो गया है। अब इसका हम चाहें तो प्रिंट भी दे सकते हैं। अब वन टाइम के साथ ये सारे हमारे जो पांचों के पांचों स्टूडेंट के प्रिंट आउट निकल जाएंगे अलग अलग पेज पे। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके पास दो लाख स्टूडेंट है तो भी आपका इतना ही टाइम लगना है, आपको केवल पहले पेज पे ही सेटिंग करनी है। अब हमारी जो मेन फाइल थी अभी भी वो यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर हम दिखा देता हूँ आपको मैं, मेन फाइल हमारी यही है जो हमने सेव कर रखी थी इनविटेशन कार्ड के नाम से। जैसे आप इसमें चेंजिंग करते जाओगे वैसे वैसे आपकी लेटर्स वन टू थ्री के नाम से अलग अलग फाइलें ये क्रिएट होती जाएगी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की। अगर आपके अंदर इसके अंदर कुछ एडिट आपको करना है तो आपको मेन फाइल ओपन करनी होगी। आप इस फाइल को एक बार बंद कर दीजिए।
Don't save कर दिया। अब मेन फाइल आपके पास वापस आ गई ये इनविटेशन कार्ड वाली। अब यहाँ पर देख रहे हो इसमें केवल आपको एक ही पेज दिखेगा। इसमें अगर आपको कोई फॉन्ट का नाम का स्टाइल कुछ चेंजिंग करना है, साइज कम ज़्यादा करना है, तो आपसे आप चेंज कर सकते हो। नो कलर हमने यहाँ पे कर दिया। उसके बाद में हम वापस यहाँ पर जाएंगे कलर्स पे, ऑटोमेटिक पे। अब हमने कलर चेंज किया एक का, और यहाँ पर हमने इसका भी हम टाइम है इसको थोड़ा सा एक बार हाईलाइट करेंगे, इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं, फिर देखते हैं भी सारा इफेक्ट है जो अप्लाई हो रहा है या नहीं हो रहा। ओके, इसको फाइल को हमने कर दिया, सेव कर लिया, और वापस हम चलते हैं मेलिंग पे। और मेलिंग पे जाने के बाद आप देख रहे हो प्रीव्यू रिजल्ट। एक बार देखोगे तो आपको जो वहां पर टाइटल्स हमने जो दिए थे हेडिंग वो आपको दिखेगा। और इसके बाद में अगर हम मेलिंग पे वापस जाके प्रीव्यू रिजल्ट देखेंगे तो वहां पर उन सभी का नाम है जो शो करना शुरू कर देगा। अब वापस हमें सभी के पांचों के पांचों रिकॉर्ड चाहिए। फिनिश एंड मर्ज पे जाएंगे, एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे और ऑल पर क्लिक कर देंगे। जैसे हमने क्लिक किया आप देख रहे हो यहाँ पर लेटर्स टू के नाम से फाइल है जो जनरेट हो गई है और वो सभी के पांचों के पांचों नाम अपडेट हो गए। अभी देखें हमने जो एक अपडेट किया था यहाँ पे भी जो टाइम है वो इस टाइप के कलर में होना चाहिए, तो सभी के अंदर आप देख रहे हो यहाँ पे इस टाइप का कलर हो गया और इनके जो स्टूडेंट्स के नाम वगैरह फादर्स नेम थे वो जिस हिसाब से हमने कुछ चेंजिंग करी थी वो सारी की सारी चेंजिंग हो गई है। दोस्तों इस तरीके से हम Mail Merge का यूज करके जो हमारा घंटों का काम हो सकता है उसको हम कुछ मिनटों में ही पूरा कर लेंगे। अगर ये सपोज करो आपके पास 500 स्टूडेंट हो और सभी का आपको यहाँ पर मैनुअली नाम टाइप करना पड़े तो सोचो आपको कितना टाइम लगेगा। दोस्तों अब बात आती है भी ये जो हमने इस टाइप की जो ये डिजाइनिंग करी है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, ये किस तरीके से करी है। तो इसके लिए आपको दोस्तों मैं एक सिंपल नई फाइल हम ले लेते हैं और इसको हम जाएंगे न्यू पे, ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे और क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों अब आप देख रहे हो जो मेरी मेन फाइल थी यहाँ पर, अब इसमें आप देख रहे हो ये SMART Accounting RSNR आ रहा है, ये एक मैंने हेडर इसको लगाया हुआ है। हेडर किस तरीके से लगाया, सबसे पहले इंसर्ट पर जाएंगे। इंसर्ट पे जाने के बाद हम इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ से header and footer, okay chart में से हेडर को। अब जैसे हेडर को सेलेक्ट करोगे तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन डिजाइनिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी हेडर की। आप कोई सा भी इसमें से सेलेक्ट कर सकते हो। अब जैसे कि मैंने यहाँ पर इसमें से ये वाला सेलेक्ट किया हुआ है और यहाँ पर आप अपना इंस्टीट्यूट का, स्कूल का, कॉलेज का आप नाम दे सकते हो। तो अब यहाँ पर आपको जैसे मैंने वापस दे दिया यहाँ पे SMART Accounting RSNR, ये तो इसका दे दिया। अब जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे फॉर्मेट आ जाएगा और इस फॉर्मेट में से आप सबसे पहले तो इसकी बैकग्राउंड अगर आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। उसके बाद होम पर जाकर हम इस हमारे फॉन्ट का साइज हम इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद में हम इसको थोड़ा सा नीचे कर लेंगे। फॉन्ट का अगर साइज ज़्यादा ओवर हो गया तो हम इसको वापस थोड़ा सा कम कर लेंगे जहाँ तक ये सेट रहता है। उसके बाद वापस फॉर्मेट में जाके यहाँ पर इसका नाम अलग टाइप से डिजाइनिंग हम यहाँ पर इसको सेट कर सकते हैं। और उसके बाद में काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर और मिल जाएंगे। अगर आपको इसकी पोजीशन कहाँ सेट करनी है, लेफ्ट में राइट में कहाँ सेट करनी है उस हिसाब से। उसके बाद में आप यहाँ से इसको छोटा बड़ा भी यहाँ से आप इसको कर सकते हो जितना आपको ज़रूरत है उस हिसाब से। तो ये कुछ इस तरीके से डिज़ाइनिंग हमने हेडर के रूप में करी है। और उसके बाद में ये जो हमने ये जो लोगो हमने लगाया हुआ है हैप्पी इंडिपेंडेंस डे का, तो ये हमने एक पिक्चर इंसर्ट करी हुई है। तो पिक्चर भी आप इंसर्ट कर सकते हो। अब पिक्चर इंसर्ट करने के लिए आपको जहाँ पर पिक्चर इंसर्ट करनी है तो उसके लिए आप इंसर्ट पर जाएंगे, आप पिक्चर पे जाओगे तो पिक्चर जहाँ पर भी आपकी पड़ी है, जैसे मेरे पास ये पिक्चर पड़ी है यहाँ पे 15 अगस्त के नाम से इंसर्ट करेंगे तो ये हम इसको इंसर्ट कर सकते हैं। और उसके बाद में इसकी पोजीशन आपको कहाँ रखनी है उस हिसाब से पोजीशन भी हम इसको सेट कर सकते हैं। जहाँ पर इसको मूव करना चाहिए इसको हम मूव भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसके अलावा अगर आपको कुछ और डिजाइनिंग करना हो पर इसमें सेलेक्ट करेंगे वर्ड आर्ट को, और वर्ड आर्ट के अंदर आपको काफ़ी एक कोई भी एक आप डिजाइन यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आप अपना नाम लिख सकते हो जो भी आपको यहाँ पे देना है, जैसे कि यहाँ पे आपने दे दिया रिपब्लिक डे के लिए आपको यहाँ पे कोई भी इनविटेशन भेजना है या फिर आपको कोई फीस के रिकॉर्डिंग आपको लेटर इशू करना है, तो काफ़ी सारे वर्किंग आप इसमें यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद में काफ़ी सारे डिजाइनिंग आपको इसके बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप इसको सेटिंग कर सकते हो फॉर्मेट की, जहाँ आप रखना चाहते हो कम छोटा बड़ा जैसे भी आप इसको कर सकते हो। तो ये तो बिल्कुल सिंपल है, कोई डिजाइनिंग करना कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन मेन हमारा जो काम है वो है Mail Merge का, एक्सेल के डाटा को वर्ड के साथ कनेक्ट करके और उसको शॉर्ट के रूप में बनाना। इसी तरीके से अगर आपको ये बात बोल दी जाए भी आपने स्टूडेंट्स को से आपकी फीस है उसके सेकंड इंस्टॉलमेंट के लिए पेरेंट्स को आपने लेटर जारी करनी है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप सबसे पहले अपने वर्क एक्सेल की वर्कशीट में स्टूडेंट्स के क्लास वाइज आप नेम है, कौन से मंथ की आप ले रहे हो, वो सब कुछ डिजाइन वहाँ पे कर सकते हो। जैसा कि हम इस पे एक नई वर्कशीट लेते हैं, यहीं पे ले लेते हैं और इसका बिल्कुल हम लेते हैं पेज नंबर सेकंड। अब जैसे कि हमारे पास ये पेज नंबर सेकंड आ गया और इस पेज नंबर सेकंड के अंदर आपने स्कूल की फीस के रिगार्डिंग आपने लेटर इशू करने हैं। तो अब जैसे कि हमने यहाँ पे लिख दिया बी टू, उसके बाद में पेरेंट्स का नाम और उसके बाद में यहाँ पे स्टूडेंट नेम, उसके बाद में उसकी क्लास आ जाएगी। और उसके बाद में अगर आपने यहाँ पे कोई सब्जेक्ट लिखना है, यहाँ पर भी, भी सेकंड इंस्टॉलमेंट भी सेकंड इंस्टॉलमेंट फीस, इसके रिकॉर्डिंग आपने करना है। तो आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप तैयार कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पर एक नई वर्कशीट बना लेते हैं और उसमें आपको एक सिंपल सा एक मैं डिजाइन आपको दिखा देता हूँ। अभी यहाँ पर जैसे स्टूडेंट का नाम आ गया रमेश कुमार, फादर्स नेम हम एक बार यहाँ पे लिख दिया राम सिंह, और उसके बाद में क्लास यहाँ पर हमने अटैच करनी है। उसके बाद में सबसे पहले हेडिंग अपने बनाते हैं स्टूडेंट का नेम, उसके बाद में फादर्स नेम, उसके बाद में यहाँ पर क्लास रह जाएगी, और उसके बाद में यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है मंथ। आप मंथ सेलेक्ट कर सकते हो या पीरियड आपने या क्वार्टर, आपको जो भी आप सेलेक्ट करना चाहो सेलेक्ट कर सकते हो। और उसके बाद में आपकी जो रिमाइंडिंग जो फीस है, कितनी फीस के लिए आप रिमाइंड कर रहे हो, दो हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, जो भी आपके स्कूल के अकॉर्डिंग फीस है। जैसे हमने कह दिया अभी सेकंड क्लास है, मंथ आपने कह दिया भी ये सितंबर मंथ की है और पंद्रह सौ रुपये इस मंथ का फीस है। तो इस तरीके से आपने इसका एक हेडिंग बना लिया और हेडिंग का आपने रिकॉर्ड है जो तैयार कर लिया है। अब इसी को हमने वहाँ पर इसको अटैच करना है। इसको हमने कर दिया सेट और ये हमारी माइक्रोसॉफ्ट न्यू वर्कशीट के नाम से ही सेव है। इसको हम करते हैं क्लोज। वापस इस पर चलते हैं हमारे डॉक्यूमेंट, नए डॉक्यूमेंट पे, और यहाँ पर अब हम वापस जाएंगे मेलिंग पे, स्टार्ट पे जाएंगे, स्टेप टू स्टेप का ऑप्शन यूज़ करेंगे, नेक्स्ट पर हम जाएंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ब्राउज पे क्लिक करेंगे और वापस हमें उसी लोकेशन पर पहुंचना पड़ेगा जहां अपना अभी हमने जो एक्सेल की वर्कशीट जो तैयार करी है इसके नाम से ओके और ओके कर दिया। एक ही हमारा तैयार है, ओके कर दिया। अब उसके बाद में आप नेम के आगे आप क्या लिखना चाहते हो, तो इसके लिए वापस आप अपना फील्ड पे जाइए, यहाँ पर आपको देना है फादर्स का नेम देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टूडेंट का नाम आना चाहिए, तो स्टूडेंट का नाम है। उसके बाद में इसकी क्लास, तो इसमें आपके क्लास की हेडिंग आ जाएगी। और उसके बाद में हम जो इसकी है रिमेनिंग फीस, अब रिमेनिंग फीस के आगे अब आपको यहाँ पर फीस का रिकॉर्ड तैयार करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर देना है मंथ, कौन से मंथ की है, तो मंथ के आगे भी हम इसकी फील्ड लगा देंगे यहाँ पर मंथ। ओके, अब जैसे इसका हम प्रीव्यू देखेंगे तो कुछ इस तरीके का प्रीव्यू यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। नेम राम सिंह, स्टूडेंट नेम जो है इसका रमेश कुमार है, क्लास सेकंड है, रिमेनिंग फीस पंद्रह सौ रुपये है, मंथ सितंबर है। तो इस तरीके से आप एक इसका जो फॉर्मेट है वो पहले से डिज़ाइन किया हुआ तैयार रखेंगे और उसके बाद में अगर आपके पास दो सौ जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को एक साथ हम यहाँ से फिनिश एंड मर्ज पे क्लिक करके और एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करेंगे तो सभी स्टूडेंट्स का जो ये लेटर है रिमेनिंग फीस के रिकॉर्डिंग उसका सारा डाटा है जो तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।